तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने बैक कैमरा चालू कर दिया। अब यहाँ पर आप लोगों को अच्छी तरह से दिख रहा होगा। यहाँ पर देखो हमारे पास ये मल्टीमीटर है, यहाँ पर एक कीपैड फ़ोन है, यहाँ पर एक टच फ़ोन है नोकिया का, और यहाँ पर एक ये भी कीपैड फ़ोन है सैमसंग का फ़ोन। तो गाइस आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कौन से फ़ोन में फुल शॉर्टिंग होती, कौन से फ़ोन में हाफ शॉर्टिंग होती, कौन सा फ़ोन डेड होता। आपके पास कोई भी फ़ोन जैसे डेड कंडीशन में आते हैं, फुल शॉर्टिंग में आते हैं, हाफ शॉर्टिंग में आते हैं, चाहे वो एंड्रॉयड हो चाहे वो कीपैड हो। तो आज इस वीडियो में आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा, कोई भी स्टेप मैं मिस नहीं करूंगा, आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे आप लोग अपने फ़ोन को सही करोगे, कैसे आप लोग फाइंड आउट करोगे इस फ़ोन में क्या दिक्कत है। और कभी-कभी ऐसा होता है कोई कोई फ़ोन में सप्लाई ओके आती है मगर बट आप लोगों का फ़ोन ऑन नहीं होता। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ सीखने को मिल जाएगा। देखो गाइस मैं कुछ भी बताता हूँ, आप लोगों को फ़ोन बन जाता है, आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप सभी से हाथ जोड़ के विनती करूँगा, आप लोग अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन भी आपको ऑल पे टिक कर देना। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको कॉपी के जरिए बताऊंगा, मतलब कॉपी में लिख के पहले आपको बताऊंगा, फिर मैं आपको प्रैक्टिकल में चेक करके बताऊंगा इस मल्टीमीटर से, क्योंकि हमारे दो तीन सब्सक्राइबर भाई ने कमेंट किया था, करण भाई मेरे पास तीन मोबाइल फ़ोन है वो डेड कंडीशन में है, वो ऑन नहीं होते, तो आप एक कॉपी में वीडियो बनाकर बताइए, मतलब कॉपी में पहले लिख लीजिए, फिर अच्छी तरह से आप लोग मल्टीमीटर में बताइए करण सर, ऐसे कमेंट आप लोग करते थे, ठीक है। तो मैं आप लोगों की डिमांड पर ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ, आप लोग ये वीडियो को मिस मत करना या आप लोग बहुत बड़ी गलती करोगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं पहले कॉपी में लिख के बताऊंगा और फिर मैं आपको प्रैक्टिकल में चेक करके दिखाने वाला हूं। चलो गाइस यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले इन फ़ोन को मैं यहाँ पर बाहर रख देता हूँ, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे पास ये कॉपी है और यहाँ पर देखो आपको एक मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करेंगे नंबर वन कंडीशन। देखो नंबर वन कंडीशन में होगा क्या, जो फ़ोन ओके रहेगा उसमें क्या रीडिंग आना चाहिए, जो फ़ोन आप लोगों का ऑन होगा उसमें कोई भी सॉल्टिंग नहीं होगी, वो फ़ोन में कितनी रीडिंग आना चाहिए ऑन कंडीशन में। देखो number one condition on condition, on मतलब ओके हम यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक, ओके फ़ोन, ओके फ़ोन। देखो ऑन कंडीशन यहाँ पे चाहे समझ लो या ओके कंडीशन, जो फ़ोन ओके होगा ऑन होगा तो उसमें कितनी रीडिंग आना चाहिए आप लोगों को पता होना चाहिए, जो फ़ोन सही होगा उसमें कितनी रीडिंग आना चाहिए। देखो सबसे पहले यहाँ पर देखो आपको किसी भी फ़ोन को चेक करने के लिए एक मल्टीमीटर की ज़रूरत होगी। यहाँ पर देखो मेरे पास ये पीला वाला मल्टीमीटर है, आपके पास किसी भी प्रकार का मल्टीमीटर काम वही होता है, चेक वही होता है, ठीक है। आपको यहाँ पर मल्टीमीटर को बजर मोड में सेट कर लेना होगा और यहाँ पर देखो मल्टीमीटर के दो वायर होते हैं, एक ब्लैक एक ब्लैक एक रेड। तो ब्लैक वाला आपको ये कॉमन पे लगा देना है और ये वी ओम एम ए यहाँ पर आपको रेड वाला लगा देना। अब यहाँ पर मल्टीमीटर में हम लोग ये जो स्विच है इसे घुमाकर यहाँ पर बजर मोड में सेट करेंगे, क्योंकि हम लोग कुछ भी चेक करते हैं तो हम लोगों को बजर मोड में मल्टीमीटर का स्विच रखना होता है। तो यहाँ पर इस स्विच को मैं घुमा लेता हूँ गाइस, ठीक है। यहाँ पर देखो मैंने स्विच को घुमा लिया है। अब यहाँ पर आपको करना क्या होगा, मल्टीमीटर के दोनों वायर आपको आपस में टच करना। जैसे आप लोग टच करोगे तो यहाँ पर बीप की आवाज़ आएगी, साउंड बोलेगा।
इस प्रकार का, ठीक है गाइस। तो आप लोग समझ लेना हमारा मल्टीमीटर सही है, ठीक है। आपको इतना काम कर लेना। यहाँ पर मैं एक आपको फ़ोन के माध्यम से बताता चलूँगा, चाहे कीपैड फ़ोन हो चाहे एंड्रॉयड हो गाइस, सेम टेस्टिंग रहती है, ठीक है। अब देखो जो फ़ोन ओके कंडीशन में रहेगा उसमें कितनी रीडिंग आना चाहिए। देखो ये मेरा मल्टीमीटर का रेड वाला प्रूफ है, ये ब्लैक, ठीक है। जैसे हम लोग देखो ये बैटरी कनेक्टर का ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला, ठीक है। जैसे हम मल्टीमीटर का रेड वाला रेड पे लगाएंगे, मतलब बैटरी कनेक्टर प्लस वाला, और जो ये मल्टीमीटर का ब्लैक वाला है और बैटरी कनेक्टर का ब्लैक वाले पे हम लोग लगाएंगे, यहाँ पर वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आना चाहिए। देखो प्लस वाला प्लस पे मैं लगाने जा रहा हूँ, देखो ब्लैक वाला ब्लैक पे, और आप लोग मल्टीमीटर में देखना कितनी रीडिंग आ रही। देखो गाइस यहाँ पर कुछ रीडिंग नहीं आ रही, इसका मतलब यहाँ पे सही है, ठीक है। वन आना चाहिए या हज़ार से ऊपर रीडिंग आना चाहिए। जैसे आप लोग प्लस वाला प्लस पे लगाओगे, माइनस वाला माइनस पे लगाओगे। अब इन दोनों वायरों को आपको बदल देना है। देखो ये प्लस वाला मल्टीमीटर का वायर हम लोग बैटरी कनेक्टर के माइनस पे लगाएंगे, और जो ये मल्टीमीटर का माइनस वाला वायर है इसे हम लोग बैटरी कनेक्टर के प्लस वाले पे लगाएंगे। यहाँ पर 300 या 600 के बीच में रीडिंग आ रही, तो आप लोग समझ लेना ये फ़ोन ओके कंडीशन में है, ठीक है। देखो गाइस इसमें बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग आ रही, देख सकते हो यहाँ पर 300 से 600 के बीच में रीडिंग आ रही। तो फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो फ़ोन ओके कंडीशन में होगा उसमें कितनी रीडिंग आना चाहिए। देखो यहाँ पर ये मल्टीमीटर का हमारा रेड वाला है, हम लोग बैटरी कनेक्टर के रेड वाले पे लगाएंगे, ये ऐसे करके। ये मल्टीमीटर के ब्लैक वाला है, हम लोग बैटरी कनेक्टर के ब्लैक पे लगाएंगे, मतलब माइनस पे लगाएंगे, तो यहाँ पर वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आ रही, तो आप लोग समझ लेना ये फ़ोन सही है, ठीक है। यहाँ पर देखो इसमें वन रीडिंग आ रही, बिल्कुल सही। अब हम लोग इन दोनों वायरों को बदल के लगा देंगे, प्लस वाला माइनस पे लगाएंगे, माइनस वाला प्लस में लगाएंगे, तो यहाँ पर 300 से 600 के बीच में रीडिंग आ रही, तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में कोई भी शॉर्टिंग नहीं, हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। यहाँ पर देखो इसमें बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग आ रही, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोग पता करेंगे कौन से फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है, कौन से फ़ोन में हाफ शॉर्टिंग है, कौन से फ़ोन ओके कंडीशन में है। तो आप लोग समझ गए होंगे, चेक करना जो फ़ोन ओके कंडीशन में होगा। देखो एक तरफ से मान लो आप एक तरफ से जब आप लोग चेक करोगे वन वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग रीडिंग आ रही है, आ रही है। देखो वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आ रही है, एक तरफ से आप लोग चेक करोगे। जब जब आप दूसरी दूसरी तरफ तरफ से चेक करोगे तीन सौ या छः सौ बीच में रीडिंग आ रही है, आ रही है, फ़ोन फ़ोन सही है, सही है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने लिख भी दिया और आप लोगों को मैंने समझा भी दिया। यहाँ पर मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, देखो जब आप लोग मल्टीमीटर से चेक करोगे बैटरी कनेक्टर पे तो एक तरफ से वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आ रही तो आप लोग समझ लेना सही है। जब आप लोग वायर को बदल के लगाओगे दूसरी तरफ से चेक करोगे वहाँ पर 300 से 600 के बीच में रीडिंग आ रही है तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में कोई भी सॉल्टिंग नहीं है, हमारा फ़ोन ओके कंडीशन में है। ठीक है गाइस, ये हो गया पहला स्टेप। अब हम लोग बढ़ेंगे दूसरे स्टेप पे। यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं दूसरा स्टेप, फुल सॉर्टिंग। ठीक है, full shorting, full shorting, full shorting कब होगी फ़ोन में आप लोग कैसे पता करोगे, अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा। फुल शॉर्टिंग आप लोग कैसे हटाओगे, हाफ शॉर्टिंग कैसे हटाओगे अपने मोबाइल फ़ोन से, सब कुछ इस वीडियो में आपको ए टू जेड सीखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर चाहे एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे कीपैड हो, सेम टेस्टिंग रहेगी। ठीक है, फुल शॉर्टिंग। अब देखो मल्टीमीटर को आपको बजर ही मोड में रखना, क्योंकि हम लोग फ़ोन में कुछ भी चेक करते हैं तो बजर मोड में रख के चेक करते हैं। अब यहाँ पर देखो फिर से हम लोग मल्टीमीटर के दोनों वायर आपस में टच करेंगे तो यहाँ पर बीप की साउंड देगी। देखो तो गाइस यहाँ पर देखो बीप दे रहा है, इसका मतलब हमारा मल्टीमीटर सही है। ठीक है, जब आप लोग बैटरी कनेक्टर पे चेक करोगे, यहाँ पर प्लस वाला प्लस पे लगाओगे, माइनस वाला माइनस पे लगाओगे, तो यहाँ पर इस प्रकार की साउंड आ रही है आपके फ़ोन में, तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है, हमारा फ़ोन ऑन नहीं होगा। ठीक है, तो इस प्रकार की साउंड आ रही है तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में फुल शॉर्टिंग इस प्रकार की। चाहे आप लोग वायर बदल के चेक करोगे, यहाँ पर साउंड देगी बीप की। ठीक है, जैसे फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है तो यहाँ पर बीप की साउंड देगी, चाहे आप लोग वायर ऐसे करके करो चाहे जैसे करके करो, यहाँ पर बीप की साउंड आएगी ऐसे करके, तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है। तो आप लोग समझ गए होंगे बीप। देखो यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, बीप, बीप दोनों तरफ बोल रही है, तो बीप दोनों तरफ बोल रही है तो बोल रही है तो फ़ोन में, फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है, फुल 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 शॉर्टिंग है। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे। जब आप लोग बैटरी कनेक्टर पे चेक करोगे दोनों तरफ बीप की साउंड आ रही तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है। अभी ये भी मैं आपको बताऊंगा फुल शॉर्टिंग आप लोग कैसे अपने मोबाइल फ़ोन से हटाओगे। ये हो गई हमारी फुल शॉर्टिंग के बाद। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे हाफ शॉर्टिंग। ठीक, हाफ शॉर्टिंग देखो यहाँ पर number three condition, half shorting, half, half shorting, गाइस देखो मेरे लिखने का तरीका थोड़ा अलग है, आप लोग समझ लेना हाफ सॉल्टिंग। अब आप लोग चाहे एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे कीपैड, उसमें आप लोग कैसे पता करोगे इस फ़ोन में हाफ सॉल्टिंग है। देखो यहाँ पर देख लो, मैं आपको बताता हूँ। फ़ोन आपका ऑन होगा, हाफ सॉल्टिंग में होता क्या, फ़ोन आपका ऑन होगा, उसमें बैटरी ज़्यादा नहीं रुकेगी, ऐसा सिस्टम होता है, आप लोग समझ लेना। हाफ सॉल्टिंग में आपका फ़ोन ऑन होगा मगर उसमें बैटरी ज़्यादा नहीं रुकती है। तो आप लोग कैसे पता करोगे फ़ोन में हमारे हाफ सॉल्टिंग है फुल सॉल्टिंग है। देखो ये देखो, ये मल्टीमीटर का मेरा रेड प्रूफ है, ये मल्टीमीटर का ब्लैक प्रूफ है। जब हम लोग यहाँ पर चेक करते हैं, देखो यहाँ पर, यहाँ पर चेक करते हैं तो यहाँ पर वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आना चाहिए। जो फ़ोन हाफ सॉल्टिंग होगा वहाँ पर हज़ार से कम रीडिंग आएगी। देखो जब आप लोग प्लस वाला प्लस पे लगाओगे, माइनस वाला माइनस पे लगाओगे बैटरी कनेक्टर पे, तो यहाँ पर हज़ार से कम रीडिंग आ रही है, तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में हाफ सॉल्टिंग है। और जो फ़ोन ओके रहेगा तो उसमें कितनी रीडिंग आती है आप लोग समझ गए होंगे, वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आना चाहिए। जो फ़ोन हाफ सॉल्टिंग रहेगा वहाँ पर हज़ार से नीचे रीडिंग आएगी, हज़ार से नीचे। और जब आप लोग वायर बदल के लगाओगे, प्लस वाला माइनस पे, माइनस वाला प्लस पे, तो यहाँ पर वही रीडिंग आएगी, तीन सौ या छः सौ के बीच में रीडिंग आएगी, ठीक है। सिर्फ आप लोग जब आप लोग प्लस वाला प्लस पे लगाओगे, माइनस वाला माइनस पे लगाओगे, तो यहाँ पर हज़ार से कम रीडिंग आएगी, हज़ार से कम। तो आप लोग समझ लेना मेरे फ़ोन में हाफ सॉल्टिंग है। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा हाफ सॉल्टिंग आप लोग कैसे निकाल लोगे, ठीक। पहले आप लोग इतना समझ लो, यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ। देखो जब आप लोग देखो सब चीज़ आपको लिख के भी बता देता हूँ। जब आप लोग, आप लोग प्लस माइनस के वायर बैटरी कनेक्टर पे, जब आप लोग प्लस माइनस, यहाँ पर मैं ऐसे लिख देता हूँ, प्लस माइनस के वायर, ठीक है, वायर बैटरी कनेक्टर पे, B A double T E R battery connector, battery connector पे चेक करते हो, बैटरी कनेक्टर पे चेक करते हो, करते हो, करते हो तो वहाँ पर, वहाँ पर हज़ार से कम रीडिंग आ रही, हज़ार, हज़ार से कम रीडिंग आ रही है, आ रही है, तो हमारा फ़ोन, फ़ोन हाफ सॉल्टिंग है, हाफ, हाफ सॉल्टिंग है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इतना लिख दिया है, लिखने में कोई भी गड़बड़ी हो जाती तो आप लोग ये मत समझना Karan भाई गलत लिख रहे हैं, क्योंकि बहुत ही फास्ट में वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है गाइस। और यहाँ पर देखो जब आप लोग बैटरी कनेक्टर पे चेक करोगे, प्लस वाला प्लस पे लगा के, माइनस वाला माइनस पे लगा के, वहाँ पर हज़ार से कम रीडिंग आती है तो आप लोग समझ लेना इस फ़ोन में हाफ सॉल्टिंग है, ठीक है। और अभी मैं आपको प्रैक्टिकल में करके भी बताऊंगा कैसे आप लोग हाफ सॉल्टिंग हटाओगे, कैसे आप लोग फुल सॉल्टिंग हटाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर नंबर चार कंडीशन में आता है jo phone ok रहता है। देखो जो फ़ोन, जो फ़ोन जो फ़ोन ओके कंडीशन में होते हैं, कुछ फ़ोन ओके रहते हैं, उसमें रीडिंग भी सेम आती है, एक तरफ से वन एक तरफ से हज़ार, देखो एक तरफ से वन एक तरफ से हज़ार रीडिंग आती है, दूसरी तरफ से जब चेक करते हैं तीन सौ या छः सौ के बीच में भी रीडिंग आती है, वो फ़ोन बट ऑन क्यों नहीं होते हैं, इस वीडियो में ये भी आपको सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो फ़ोन बिल्कुल ओके कंडीशन में होते हैं, एक तरफ से आप लोग चेक करते हो तो वहाँ पर वन या हज़ार से ऊपर रीडिंग आती है, दूसरी तरफ से आप लोग चेक करते हो तीन सौ या छः सौ के बीच में रीडिंग आती है और वो फ़ोन ऑन क्यों नहीं होते हैं, ठीक है। और नंबर चार कंडीशन में, सॉरी नंबर पाँच कंडीशन में है, एक भाई ने कमेंट किया था, जब हम करण भाई कैपेसिटर को चेक करते हैं वहाँ पर दोनों तरफ रीडिंग आती, वो कैपेसिटर हमारा सही है ख़राब, तो आज इस वीडियो में वो भी आपको सीखने को मिल जाएगा, ए टू जेड मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है गाइस। यहाँ पर देखो मैं एक नंबर और आपको समझा देना चाहता हूँ छः कंडीशन में। देखो जो फ़ोन बिल्कुल डेड होते हैं, जब आप लोग मल्टीमीटर से चेक करते हो यहाँ पर बैटरी कनेक्टर पे गाइस, यहाँ पर कुछ भी रीडिंग नहीं आती, कुछ भी रीडिंग नहीं आती है तो वो फ़ोन डेड होते हैं। उन्हें भी मैं आपको बताऊँगा कैसे आप लोग उन्हें फाइंड आउट करोगे इस फ़ोन में क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखो जो फ़ोन में कुछ भी रीडिंग नहीं आती, यहाँ पर देख लो नंबर छः में, जो फ़ोन जो फ़ोन में कुछ भी कुछ भी रीडिंग ना आए वो फ़ोन वो फ़ोन डेड हैं, डेड डेड होते हैं, ठीक है गाइस, क्योंकि ये भी कंडीशन होती है, ठीक है। जो फ़ोन में कुछ भी रीडिंग ना आए, जब आप लोग मल्टीमीटर से चेक करोगे उस फ़ोन में कुछ भी रीडिंग नहीं आ रही तो आप लोग समझ लेना वो फ़ोन हमारा डेड है, आप लोग बैटरी कनेक्टर पे जब चेक करोगे, ठीक है। अब नंबर दो कंडीशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। पहले यहाँ पर देखो जो फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है, यहाँ पर देख सकते हो मैंने लिख भी लिया, जो फ़ोन में फुल शॉर्टिंग होगी उसमें क्या होगा, दोनों तरफ आप लोग जब चेक करोगे बैटरी कनेक्टर पे तो बीप की साउंड आएगी। यहाँ पर देखो बीप दोनों तरफ बोल रही है तो आप लोग समझ लेना फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लोग इसे फाइंड आउट करेंगे। देखो जो ये मल्टीमीटर का रेड प्रूफ है इसे आपको ग्राउंड कर देना ऐसे करके। और देखो आपका फ़ोन फुल शॉर्टिंग है उसमें क्या गड़बड़ी हो सकती है यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको कैपेसिटर चेक करना है, जो बड़े बड़े ये आपको कैपेसिटर दिख रहे हैं गाइस, इन्हें आपको चेक करना है, ठीक है, इन्हें आपको चेक करना होगा। कैपेसिटर डायोड होते हैं यहाँ पे लगे होते हैं बैटरी कनेक्टर के पास, और यहाँ पर चार्जिंग कनेक्टर के पास डायोड लगे होते हैं। अभी मैं आपको दिखा दूंगा, इस फ़ोन में तो नहीं लगे हैं, अभी मैं आपको दिखा भी दूंगा डायोड कैसे होते हैं, ठीक है। तो गाइस पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं आप लोग कैपेसिटर कैसे चेक करोगे। देखो जो फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है तो कैपेसिटर या डायोड ख़राब होते हैं। देखो रेड प्रूफ आपको ग्राउंड कर देना है, माइनस से हम लोग चेक करेंगे। यहाँ पर देखो ये जो कैपेसिटर है, जब आप लोग इस पर टच करोगे दोनों पॉइंट पे, एक तरफ रीडिंग आएगी एक तरफ बीप बोलेगा, तो आप लोग समझ लेना ये कैपेसिटर हमारा सही है। देखो यहाँ पर देखो रीडिंग आ रही है। अब इस साइड हम लोग चेक करेंगे, यहाँ पर बीप बोलेगी, देखो गाइस क्योंकि गाइस देखो ये जो कैपेसिटर होता है इसका एक हिस्सा माइनस से टच होता है, मतलब ग्राउंड होता है, और दूसरा हिस्सा हमारा प्लस से रहता है। जब ये कैपेसिटर हमारा जो प्लस वाला हिस्सा होता है ये ग्राउंड से मिल जाता है तो यहाँ पर दोनों तरफ बीप देगा। देखो ये कैपेसिटर हमारा सही है गाइस, इसलिए इसमें एक तरफ से रीडिंग एक तरफ से बीप आ रही, और जो कैपेसिटर ख़राब होगा वो हमारा दोनों तरफ से बीप देगा। इस प्रकार देखो इस प्रकार के साउंड आएगी जो कैपेसिटर ख़राब होगा। यहाँ पर दोनों तरफ आप लोग चेक करोगे तो बीप देगी, ठीक, बीप ऐसे करके आवाज़ आएगी जैसे ख़राब होगा। और इस कंडीशन में कुछ भाई ये कमेंट करते थे, करण भाई जैसे कैपेसिटर ख़राब है उसे हम लोग यहाँ से निकाल देंगे, फ़ोन में कोई दिक्कत नहीं होगी। नहीं होगी गाइस, इसे आप लोगों को निकाल देना है। जैसे ये दोनों तरफ से बीप दे रहा आप लोग चेक करते हो तो इसे आपको निकाल देना, क्योंकि गाइस ये ख़राब हो जाता है। तो उस कारण यहाँ पर जो बैटरी कनेक्टर हम लोग जब यहाँ पे चेक करते हैं तो यहाँ पर दोनों तरफ साउंड आती है बीप की, तो उसे हम लोग बोलते हैं फुल शॉर्टिंग, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे कैपेसिटर कैसे चेक करते हैं। एक तरफ से रीडिंग आएगी और दूसरी तरफ से चेक करोगे तो बीप आ रही है, तो आप लोग समझ लेना ये कैपेसिटर हमारा सही है। और जैसे ये ख़राब होगा, जब आप लोग कैपेसिटर के दोनों हिस्से पे टच करोगे तो बीप की साउंड देगी इस प्रकार, इस प्रकार आएगी दोनों तरफ से गाइस। यहाँ पर देखो ये ओके है, इसलिए एक तरफ से बीप एक तरफ से रीडिंग आ रही। अब यहाँ पर हम लोग दूसरा कैपेसिटर चेक करेंगे। ये देखो ये कैपेसिटर इसके साइड में लगा है, देखो यहाँ पर देखो ये भी हमारा सही, देखो एक तरफ से रीडिंग दूसरी तरफ से रीडिंग आ रही है। देखो एक भाई ने ये भी कमेंट किया था, करण भाई ये बताइए, क्योंकि कोई कोई कैपेसिटर ना गए ग्राउंड से नहीं अटैच रहते, वो दोनों तरफ से रीडिंग देते, दोनों तरफ से। यहाँ पर देखो इस कैपेसिटर में दोनों तरफ से रीडिंग आती है। इस केस में होता क्या है, ये कैपेसिटर हमारा माइनस माइनस से टच नहीं होता है, ग्राउंड से टच नहीं होता है, ये प्लस होता है। तो गाइस ये ख़राब नहीं होता, ठीक है। आप लोग ये मत समझना ये कैपेसिटर हमारा ख़राब है, क्योंकि इसमें देखो दोनों तरफ से रीडिंग आ रही, दोनों तरफ से, ये ख़राब नहीं है, समझ गए होंगे, ठीक है। क्योंकि होता है कोई कोई केस में होता है, चाहे आप लोग एंड्रॉयड चेक करोगे उसमें कैपेसिटर चाहे कीपैड, कोई कोई कैपेसिटर हमारा माइनस से टच नहीं रहता, वो सीधा पॉजिटिव से रहता है, मतलब प्लस से रहता है, दोनों तरफ रीडिंग देगा। देखो इसमें दोनों तरफ रीडिंग आ रही है, तो आप लोग ये मत समझना ये हमारा कैपेसिटर ख़राब है। अब यहाँ पर देखो एक ये कैपेसिटर छोटा से हम लोग इसे चेक करेंगे, यहाँ पर देखो रीडिंग, यहाँ पर देखो बीप, ठीक है। तो ये भी हमारा कैपेसिटर सही है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। ये देखो एक तरफ रीडिंग एक तरफ बीप आ रही है, तो आप लोग समझ लेना हमारा कैपेसिटर सही है। और दोनों तरफ बीप दे रहा तो आप लोग समझ लेना ये कैपेसिटर हमारा ख़राब हो चुका है। जो इसका प्लस वाला हिस्सा होता है वो ग्राउंड से अटैच हो जाता है, उस कारण यहाँ पर ये दोनों तरफ बीप देता है। तो इतना अंतर होता है, आप लोग समझ गए होंगे गाइस। और ये ख़राब है तो आप लोगों को यहाँ से निकाल देना है। और मैंने आपको दिखाई दिया कोई कोई कैपेसिटर माइनस से टच नहीं रहता, दोनों तरफ रीडिंग देगा इस प्रकार, ठीक है गाइस। तो आप लोग इसे ख़राब मत समझना, इसे मत निकालना। तो इस प्रकार आप लोग कैपेसिटर चेक कर सकते हो, फ़ोन में फुल शॉर्टिंग है। अब यहाँ पर हम लोग डायोड की बात कर लेते हैं। डायोड आप लोग कैसे चेक करोगे, डायोड में सेम टेस्टिंग होती है, एक तरफ से रीडिंग एक तरफ से बीप आ रही है, तो आप लोग समझ लेना हमारा डायोड सही है। और वो भी जैसे ख़राब होगा वो भी दोनों तरफ से बीप देगा, बीप की साउंड आएगी। यहाँ पर मैं आपको डायोड भी चेक करके दिखा देना चाहता हूँ किस प्रकार का दिखाई देता है, वो ब्लैक कलर में होता है, ठीक है गाइस।
तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे पास एक ये सैमसंग का बोर्ड है। अब यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा, मैं आपको और अच्छी तरह से दिखा देना चाहता हूँ। इसे हम लोग बोलते हैं डायोड। ये जो ब्लैक कलर में होता है, देखो गाइस ये दोनों तरफ से मैं आपको और पास से दिखा देना चाहता हूँ, आप लोगों को समझ में आ जाए। देखो गाइस ये जो हमारा ब्लैक कलर में दिख रहा है आप लोगों को, इसे बोलते हैं हम डायोड, और ये जो हमारा सिल्वर कलर में होता है इसे बोलते हैं कैपेसिटर। सेम टेस्टिंग होती है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है गाइस। एक तरफ से जब आप लोग चेक करोगे तो रीडिंग देगा, एक तरफ से बीप दे रहा तो आप लोग समझ लेना ये हमारा कैपेसिटर सही है। उसी प्रकार हम लोग डायोड को चेक करते हैं, एक तरफ से रीडिंग एक तरफ से बीप बोल रहा तो आप लोग समझ लेना ये डायोड हमारा सही है। जैसे ख़राब होगा तो दोनों तरफ से यहाँ पर बीप की साउंड आएगी। यहाँ पर मैं अब आपको यहाँ पर डायोड भी चेक करके दिखा देना चाहता हूँ। फुल शॉर्टिंग में गाइस यही डायोड और कैपेसिटर ख़राब होते हैं। यहाँ पर देखो रेड प्रूफ मैं ग्राउंड कर दूंगा, माइनस से हम लोग चेक करेंगे। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है ना मल्टीमीटर में, देखो गाइस यहाँ पर डायोड आया, मैं चेक कर रहा हूँ, देखो रीडिंग। अब इस हिस्से पे हम लोग चेक करेंगे, बीप देखो गाइस, तो इसका मतलब ये डायोड हमारा सही। तो गाइस ये जैसे डायोड ख़राब है, आप लोग जब चेक करते हो दोनों तरफ से बीप की साउंड दे रहा तो आप लोग इसे निकाल देना, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और आप लोग दूसरा मत लगाना, लगाना चाहते तो लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहते तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और आप लोग कैपेसिटर भी लगाना चाहते तो लगा सकते हो, नहीं लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोगों को यहाँ से उखाड़ देना है, आप लोगों का फ़ोन सही हो जाएगा, यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग आने लगेगी। गाइस इस प्रकार आप लोग फुल शॉर्टिंग सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। फुल शॉर्टिंग की बात हो गई है। अब यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं हाफ शॉर्टिंग, ठीक है। यहाँ पर फुल शॉर्टिंग आप लोग समझ गए होंगे कैसे हम लोग फ़ोन से हटाएंगे। अब यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं नंबर तीन कंडीशन में हाफ शॉर्टिंग। हाफ शॉर्टिंग आप लोग कैसे हटाओगे, ठीक है। इस केस में होता क्या है, देखो गाइस इस केस में होता क्या है, जो हमारे कैपेसिटर होते हैं और जो हमारे ये डायोड होते हैं गाइस, यही ख़राब होते हैं, मगर ये पूरे नहीं ख़राब होते, आधे ख़राब होते हैं। और इसे आप लोग सिंपल तरीके में यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो। देखो आपको करना क्या होगा, सबसे सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको लेना कोई एक बैटरी, देखो कोई एक बैटरी लेना है और यहाँ पर आपको प्लस माइनस वायर जोड़ देना है। प्लस माइनस आप लोग वायर जोड़ दोगे और यहाँ पर बैटरी कनेक्टर पे प्लस और माइनस आपको दोनों वायर जोड़ देना है। जोड़ देने के बाद आपको सेट को ऑन करना है। आपका सेट ऑन होगा, हाफ सॉल्टिंग में ऑन होगा। और यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है डायोड लगे, आपको ऐसे टच करके देखना है। टच करके हर एक कंपोनेंट पे आपको टच करके देखना है, यहाँ पर भी देखना है जहाँ पर कंपोनेंट हो गाइस। पीसीबी पे आपको ऐसे टच करके देखना है, जो कंपोनेंट यहाँ पर आपको गर्म लगेगा गाइस, आप लोग समझ लेना वो हमारा ख़राब होने वाला, पूरा नहीं ख़राब होता, थोड़ा बहुत ख़राब होता है, उसे हम लोग बोलते हैं हाफ सॉल्टिंग। तो आप लोग इस प्रकार निकाल सकते हो, या आप लोग मल्टीमीटर से कैसे निकालोगे अभी मैं आपको बताऊंगा। ये पहले मैंने आपको आसान तरीका बताया, आप लोग बैटरी कनेक्टर पर दो वायर जोड़िए और दोनों वायर आपको यहाँ पर प्लस माइनस बैटरी कनेक्टर पे जोड़ देना और सेट को ऑन कर देना। जब आप लोग ऑन करोगे यहाँ पर कंपोनेंट हीट होगा, जो कंपोनेंट हीट होता है आप लोग उसे निकाल दोगे, आपके फ़ोन से हाफ सॉल्टिंग हट जाएगी। ये तो आसान तरीका हो गया। अब आप लोग मल्टीमीटर से कैसे चेक करोगे, देखो मैं आपको बताता हूँ गाइस, देखो तो देखो रेड प्रूफ हम लोग ग्राउंड कर देंगे, माइनस से हम लोग टच करेंगे ऐसे करके। देखो देखो गाइस यहाँ पे रीडिंग आ रही है, ये कैपेसिटर में चेक कर रहा हूँ इस तरफ से बीप, ये तो सही है। अब हाफ कंडीशन में हो गया क्या, यहाँ पर देखो कितनी रीडिंग आ रही है, आप लोग देख सकते हो दो सौ चौंतीस। जब जो फ़ोन में हाफ सॉल्टिंग होगी यहाँ पर एक भी रीडिंग नहीं आएगी, एक भी रीडिंग नहीं आएगी। इधर से भी बोलेगा गाइस, इधर से एक भी रीडिंग नहीं आएगी। तो आप लोग समझ लेना ये हमारा कैपेसिटर ख़राब है, पूरा नहीं ख़राब होता, थोड़ा थोड़ा ख़राब होता है क्योंकि इसमें रीडिंग नहीं आ रही। तो आप लोग इसे निकाल दोगे, आपके फ़ोन से हाफ सॉल्टिंग हट जाएगी। इसी प्रकार हम लोग डायोड भी चेक करेंगे, एक तरफ से रीडिंग नहीं आएगी और एक तरफ से बीप दे रहा, तो आप लोग समझ लेना वो हमारा डायोड ख़राब है हाफ सॉल्टिंग केस में, ठीक है। देखो यहाँ पर ये डायोड है, इसमें देखो रीडिंग आ रही है क्योंकि ये ओके कंडीशन में, जैसे ये हाफ सॉल्टिंग होगा तो यहाँ पर रीडिंग नहीं आएगी, बीप देगा एक तरफ से, एक तरफ से रीडिंग नहीं आएगी। तो आप लोग समझ लेना ये डायोड हमारा ख़राब है, इसे आप लोग निकाल देना, ठीक है गाइस। और इसी प्रकार कैपेसिटर होता है गाइस। मैंने आपको दो तरीके बता दिए हाफ सॉल्टिंग निकालने के, चाहे एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे वो कीपैड हो। तो आप लोग समझ गए नहीं, फिर से आपको बता देता हूँ। देखो जब आप लोग डायोड या कैपेसिटर चेक करोगे, एक तरफ से रीडिंग नहीं आ रही है और दूसरी तरफ से बीप दे रहा, तो आप लोग समझ लेना ये हमारा कैपेसिटर या डायोड ख़राब है। तो गाइस आप लोग समझ गए होंगे फ़ोन से हम लोग हाफ सॉल्टिंग कैसे हटाते हैं और यहाँ पर रीडिंग भी परफेक्ट आने लगेगी। इस प्रकार हम लोग हाफ सॉल्टिंग निकालते हैं। अब गाइस यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जो फ़ोन ओके होते हैं और जिसमें बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग आती है, एक तरफ से वन या हज़ार से ऊपर आती है और दूसरी तरफ से हम लोग चेक करते हैं तीन सौ छः सौ के बीच में रीडिंग आती है, बट वो फ़ोन ऑन क्यों नहीं होते। इस केस में होता क्या है, देखो इस केस में आपको करना क्या होगा, सबसे पहले स्टेप में आपको यहाँ पर पीसीबी कोई भी ले लो, यहाँ पर कोई भी फ़ोन है तो उसे आपको पेट्रोल की मदद से पूरा साफ़ कर देना है। पेट्रोल का आप लोग यूज़ करते होंगे, थिनल का यूज़ करते हो, कुछ भी आप लोग यूज़ करते हो तो यहाँ आपको डाल के साफ़ कर देना। साफ़ कर दोगे, ठीक है। फिर से आपको सेट को ऑन करके देखना है, ऑन हो जाता तो ठीक, नहीं ऑन होता है तो हम लोग बढ़ेंगे दूसरे स्टेप में। दूसरे स्टेप में होगा क्या, यहाँ पर जो पावर की होती है गैस, देखो पावर की दूसरे स्टेप में पावर की होती है, यहाँ पर कभी-कभी होता सप्लाई नहीं आती है, यहाँ पर सप्लाई नहीं आएगी तो हमारा सेट ऑन ही नहीं होगा। तो गाइस इसका पत्ता पहले मैं निकाल देता हूँ, यहाँ से देखो मैंने पत्ता निकाल दिया, ठीक है। अब आपको करना क्या होगा, जो ये मल्टीमीटर का रेड प्रूफ है इसे आपको ग्राउंड कर देना ऐसे करके, ठीक है। हम लोग सप्लाई इसी प्रकार चेक करते हैं मल्टीमीटर से, ठीक है, बीप के मोड में रखिए। यहाँ पर देखो अब ये माइनस से आपको टच करना, ये हमारी पावर की, ठीक है। यहाँ पर देखो इसमें सप्लाई आ रही है, ठीक है, और ये ग्राउंड से अटैच रहता है, मतलब माइनस से। देखो जैसे मान लो हमारा सेट ऑन नहीं हो रहा, ओके कंडीशन में है, नंबर दो स्टेप में आपको बढ़ना है। यहाँ पर आपको एक बार चेक कर लेना पावर की में सप्लाई आ रही है या नहीं। देखो यहाँ पर आ रही है, जैसे पावर की में सप्लाई नहीं आएगी तो आपका सेट कैसे ऑन होगा। मान लो ओके भी है, उसमें रीडिंग भी सही आ रही है, आप लोग पावर की को प्रेस करते हो ऑन नहीं होता है, ठीक है गाइस। तो ये कंडीशन होती है नंबर दो पे, आपको पावर की पे सप्लाई चेक कर लेना। यहाँ पर कुछ भी रीडिंग नहीं आएगी, जो मल्टीमीटर में रीडिंग आ रही है गाइस, जैसे इसमें रीडिंग नहीं आ रही तो आप लोग समझ लेना इसमें सप्लाई नहीं आ रही, कहीं से ब्रेक है सप्लाई पावर की की, तो ये तो ओके कंडीशन में, इसलिए यहाँ पे रीडिंग आ रही। तो आ, आपको नंबर दो स्टेप में पहले पावर की पे चेक कर लेना सप्लाई आ रही नहीं, फिर भी बट आप लोगों का फ़ोन ऑन नहीं होता तो अब आपको यहाँ पर तीसरे स्टेप में बढ़ना। तीसरे स्टेप में बढ़ना क्या होगा, यहाँ पर आपको हर एक कंपोनेंट चेक करना होगा, होगा हर एक कंपोनेंट जो यहाँ पर कैपेसिटर लगे हैं और जो डायोड लगे हैं यहाँ पर आपको चेक करना होगा। चेक करने का वही तरीका जो मैंने आपको बताया, मल्टीमीटर को बजर मोड में रखना है, रेड प्रूफ आपको ग्राउंड कर देना है और कैपेसिटर के दोनों हिस्से पे टच करना है। एक तरफ से रीडिंग आ रही, एक तरफ से बीप दे रहा तो आप लोग समझ लेना ये सही है, ठीक है। जैसे दोनों तरफ से बीप दे रहा तो आप लोग इसे उखाड़ देना, आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार हम लोग चेक करेंगे नंबर तीन स्टेप में। और नंबर चार स्टेप में हम लोग बढ़ेंगे। जब आप लोगों को फर्स्ट और सेकंड और थर्ड स्टेप अपना ले तो फिर भी आपका फ़ोन ऑन नहीं होता है, तो हम लोग सबसे फाइनल स्टेप में बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको हॉट एयर गन से हीट मारना होगा। हीट मतलब हीट का मतलब समझ रहे हैं, यहाँ पर हल्के हाथों से आपको यहाँ पर हीट मारना होगा आईसी पे। हीट मारोगे तो आपका सौ परसेंट फ़ोन ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इतना काम आपको कर लेना है, ठीक है। जो फ़ोन ओके है, देखो जो फ़ोन ओके है फिर भी ऑन नहीं होते तो आपको इतना काम कर लेना, चार स्टेप को आपको अपनाना है, आपका फ़ोन ज़रूर ऑन हो जाएगा। नंबर पाँच पे हम लोग बढ़ेंगे, जो मैंने आपको बताया था, क्योंकि कुछ भाई ये कमेंट करते थे करण भाई जब हम लोग कैपेसिटर चेक करते हैं वहाँ पर वो दोनों तरफ से रीडिंग देता है कैपेसिटर। गैस वो ख़राब नहीं होता, जो कैपेसिटर हमारा एक हिस्सा माइनस से टच रहता है वो टच नहीं रहता, वो सीधा प्लस से रहते हैं, तो इसलिए वो कैपेसिटर जब हम लोग मल्टीमीटर से चेक करते हैं तो वहाँ पर वो रीडिंग देता है, वो ख़राब नहीं होता, तो आप लोग उसे मत निकालना। नंबर छः स्टेप में हम लोग बढ़ते हैं, जो फ़ोन में कुछ भी रीडिंग नहीं आती है उसे हम लोग कहते हैं डेड है, मतलब पूरा फ़ोन डेड है वो नहीं बनेगा, कुछ लोग ये कहते हैं। तो गाइस उस केस में आपको करना क्या होगा, आपको आईसी लेवल पे काम करना। जो पावर आईसी होती है वही गैस ख़राब होती है, क्योंकि उसमें कुछ सप्लाई ही नहीं दे रहा है, क्योंकि पावर आईसी से हमारे बैटरी कनेक्टर पे सप्लाई आती है। जब पावर आईसी हमारी यहाँ पे सप्लाई नहीं देगी तो हमारे सेट में कुछ भी रीडिंग नहीं आएगी, ना ही ऑन होगा। तो इस कंडीशन में आपको पावर आईसी पे काम करना है। तो आप लोग समझ गए होंगे गाइस, मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है, हर एक स्टेप बताया, कोई स्टेप मैंने मिस नहीं किया, ठीक है। तो आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आप लोग अपना ख्याल रखना। और गाइस देखो वीडियो बहुत बड़ी लंबी हो गई है, आप लोग सीखना चाहते हो तो ये वीडियो को आप लोग फुल ज़रूर देखना गाइस।